बहुत दिन इंतजार के बाद फाइनली नथिंग ने इंडिया पर लॉन्च कर दिया है उसका brand new smartphone Nothing phone one. ये जो स्मार्टफोन आता है eight G B one twenty eight G वाला वेरिएंट के साथ थर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ में। अगर आप स्मार्टफोन को पहला सेल में परचेस करोगे, अगर आपके पास H D F C bank का क्रेडिट कार्ड रहेगा तो स्मार्टफोन को परचेस कर पाओगे थर्टी थाउजेंड रुपीज़ में। और थर्टी थाउजेंड रुपीज़ प्राइस के हिसाब से देखा जाए जो स्मार्टफोन है मस्त स्पेसिफिकेशन के साथ आ रहा है। जैसे कि स्मार्टफोन के अंदर है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन की तरफ से seven seventy eight G plus chipset, उसी के साथ जो स्मार्टफोन आता है पीछे की तरफ fifty megapixel dual camera setup के साथ, और यहाँ पर रहने वाला है ओलेड Display. और आप सभी लोगों को तो पता है थर्टी थाउजेंड रुपीज में जो किंग है वो है iQoo Neo 6। इसलिए बहुत सारा दोस्त कंफ्यूज है ये दोनों स्मार्टफोन लेकर, क्या अभी मुझे iQoo Neo 6 को परचेस करना चाहिए तो Nothing Phone 1 की तरफ जाना चाहिए। ये दोनों स्मार्टफोन से कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट होने वाला है और कौन सा स्मार्टफोन आपको परचेस करना चाहिए, ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो आप एंड तक जरूर देखते रहिए। अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हो, मैं हूं संजय, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो शुरुआत करते हैं दोनों स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन से। तो यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन की पीछे की तरफ देखा जाए, देखने में खूबसूरत जो स्मार्टफोन रहने वाला है, उसी के साथ सॉलिड बिल्ड क्वालिटी के साथ आ रहा है वो है Nothing Phone 1। क्योंकि स्मार्टफोन की फ्रंट साइड की तरफ और बैक साइड की तरफ रहने वाला है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन। उसी के साथ स्मार्टफोन का जो फ्रेम रहने वाला है वो एल्यूमिनियम का बना हुआ है, जो कि एक स्मार्टफोन का बिल्ड क्वालिटी को एक सॉलिड बना देता है। उसी के साथ स्मार्टफोन की पीछे की तरफ आपको एलईडी ब्लैक लाइट देखने को मिल जाएगा, जिसको आप कस्टमाइज कर पाओगे रिंगटोन के हिसाब से, नोटिफिकेशन की साउंड के हिसाब से। और पीछे की तरफ रहने वाला है डुअल Camera सेटअप, यहाँ पर ट्रांसपेरेंट बैक भी देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर फ्रंट साइड की तरफ देखा जाए, लेफ्ट साइड कॉर्नर पर है पंच होल Display, Display का बेजल और नीचे जो चेन बहुत ही छोटी रहने वाला है। और ये जो स्मार्टफोन आता है इन Display फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ। और यहाँ पर iQoo Neo 6 ये जो स्मार्टफोन आता है पॉलीकार्बोनेट फ्रेम के साथ, पॉलीकार्बोनेट बैक रहने वाला है। ये जो स्मार्टफोन है पीछे से देखने में काफी खूबसूरत रहने वाला है। स्मार्टफोन के पीछे की तरफ है triple camera setup, LED plus iQOO का ब्रांडिंग। और फ्रंट साइड की तरफ देखा जाए जो स्मार्टफोन आता है सेंटर पंच होल Display के साथ, Display का बेजल और नीचे जो चेन यहाँ पर भी आपको छोटी देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ साथ ये जो स्मार्टफोन आता है इन Display फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ। अब मैं बात करूंगा ये दोनों स्मार्टफोन की Display के बारे में। Display की तरफ देखा जाए यहाँ पर विनर जो रहने वाला है वो है Nothing Phone 1, क्योंकि ये जो स्मार्टफोन आता है six point five five inch full H D plus OLED display के साथ वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट रहने वाला है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी देखने को मिल जाएगा। ये जो स्मार्टफोन आता है ट्वेल्व हंड्रेड निट ब्राइटनेस के साथ एच डी आर टेन प्लस का सपोर्ट भी रहने वाला है। और यहाँ पर iQoo Neo 6 ये जो स्मार्टफोन आता है six point six two inch full H D plus AMOLED display के साथ, और यहाँ पर रहने वाला है वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, यहाँ पर थर्टीन हंड्रेड निट्स का ब्राइटनेस रहने वाला है और एच डी आर टेन plus को भी सपोर्ट करता है। अब मैं बात करना चाहूंगा दोनों स्मार्टफोन की प्रोसेसर के बारे में। प्रोसेसर की तरफ देखा जाए यहाँ पर विनर जो रहने वाला है iQoo Neo 6, क्योंकि जो स्मार्टफोन आता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन की तरफ से 870 चिपसेट के साथ, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है थ्री पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज में।
और ये जो चिपसेट बना हुआ है सेवन नैनोमीटर पर। स्मार्टफोन के अंदर आप बीजीएमआई गेम को और फ्री फायर को, उसी के साथ साथ कॉल ऑफ ड्यूटी गेम को आप बहुत ही आसानी से हाई ग्राफिक सेटिंग में खेल पाओगे बिना कोई दिक्कत के। और अपन Nothing Phone 1 ये जो स्मार्टफोन आता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन की तरफ से seven seventy eight G plus chipset के साथ, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है टू पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज में और ये जो चिपसेट बना हुआ है सिक्स नैनोमीटर पर। स्मार्टफोन के अंदर आप बीजीएमआई गेम, फ्री फायर, उसी के साथ कॉल ऑफ ड्यूटी को मैक्स ग्राफिक सेटिंग में खेल पाओगे, लेकिन बेटर गेमिंग परफॉर्मेंस और ज्यादा स्मूथनेस आपको देखने को मिल जाएगा iQoo Neo 6 के अंदर। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा दोनों स्मार्टफोन की Camera के बारे में। रियर Camera की तरफ देखा जाए यहाँ पर विनर जो रहने वाला है Nothing Phone 1, क्योंकि ये जो स्मार्टफोन आता है पीछे की तरफ डुअल Camera सेटअप के साथ, जो 50 मेगापिक्सल और 50 मेगापिक्सल रहने वाला है। प्राइमरी सेंसर 50 मेगापिक्सल, उसी के साथ 50 मेगापिक्सल रहने वाला है अल्ट्रा वाइड। और यहाँ पर iQoo Neo 6 ये जो स्मार्टफोन आता है पीछे की तरफ ट्रिपल Camera सेटअप के साथ, प्राइमरी जो सेंसर रहने वाला है 64 मेगापिक्सल, उसी के साथ 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड के लिए और 2 मेगापिक्सल रहने वाला है। दोनों स्मार्टफोन का जो सेल्फी Camera रहने वाला है 16 मेगापिक्सल। सेल्फी Camera में देखा जाए दोनों स्मार्टफोन के अंदर आपको लगभग सेम ही क्वालिटी देखने को मिल जाएगा, थोड़ी सी बेटर कलर ऑप्टिमाइज कर सकता है Nothing Phone 1। चलिए इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा ये दोनों स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में। भाई यहाँ पर Nothing Phone 1 के अंदर जो बैटरी एम्पियर दिया है वो तो मस्त दिया है, लेकिन भाई इनबॉक्स कुछ भी चार्जर वगैरह नहीं आता है। ऐसे भी Nothing Phone 1 है जो स्मार्टफोन आता है 4500 एम एच बैटरी के साथ ये जो स्मार्टफोन है चार्जर को सपोर्ट करता है 33 वाट का एडेप्टर। और यहाँ पर वायरलेस चार्जिंग का फीचर्स रहने वाला है जो सपोर्ट करता है 15 वाट को। यहाँ पर रिवर्स चार्जिंग भी रहने वाला है जो 5 वाट को सपोर्ट करता है। और यहाँ पर iQoo Neo 6 जो स्मार्टफोन आता है 4700 एम एच बैटरी के साथ और इनबॉक्स आता है 80 वाट का एडेप्टर के साथ, क्योंकि ये दोनों स्मार्टफोन से बैटरी के मामले में विनर जो रहता है वो है iQoo Neo 6। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा ये दोनों स्मार्टफोन की स्टोरेज के बारे में। दोनों स्मार्टफोन का जो बेस वेरिएंट रहने वाला है वो है eight G B one twenty eight G वाला वेरिएंट, और यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन के अंदर twelve G B two fifty six G वाला वेरिएंट देखने को मिल जाएगा। L P D D R five RAM के साथ आता है दोनों स्मार्टफोन, और दोनों स्मार्टफोन के अंदर U F S three point one का स्टोरेज टाइप रहने वाला है। दोनों स्मार्टफोन आता है इनबॉक्स एंड्रॉइड 12 के साथ। दोनों स्मार्टफोन के अंदर डुअल स्टीरियो स्पीकर रहने वाला है और दोनों स्मार्टफोन के अंदर three point five M M audio jack नहीं रहने वाला है। तो ये तो था कुछ स्पेसिफिकेशन दोनों स्मार्टफोन का। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा दोनों स्मार्टफोन की प्राइस के बारे में। Nothing Phone 1 है जो स्मार्टफोन है eight G B one twenty eight G वाला वेरिएंट के साथ लॉन्च हुआ है थर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज में। पहला सेल में ऑफिशियली आपको वन थाउजेंड रुपीज का डिस्काउंट मिल जाएगा। उसी के साथ साथ अगर आपके पास H D F C bank का क्रेडिट कार्ड रहेगा तो स्मार्टफोन को आप परचेस कर पाओगे सिर्फ थर्टी थाउजेंड रुपीज पे करके। और यहाँ पर iQoo Neo 6 है जो स्मार्टफोन आता है eight G B one twenty eight G वाला वेरिएंट के साथ थर्टी थाउजेंड रुपीज में। अगर आपके पास आई सी आई सी आई बैंक का क्रेडिट कार्ड है तो आपको मिल जाएगा इंस्टेंट थ्री थाउजेंड रुपीज का डिस्काउंट। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको वन थाउजेंड रुपीज का कूपन कोड भी देखने को मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर टोटल आपको फोर थाउजेंड रुपीज का डिस्काउंट मिल जाएगा, क्योंकि eight G B one twenty eight G वाला वेरिएंट को आप परचेस कर पाओगे सिर्फ ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज पे करके। इसके बाद आते हैं सीधा कंक्लूजन पार्ट की तरफ, कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट होने वाला है और कौन सा स्मार्टफोन आपको परचेस करना चाहिए। देखो भाई, अगर आपका बजट टाइट नहीं रहता है तो, तो आप Nothing Phone 1 की तरफ जा सकते हो। Nothing Phone 1 के अंदर जो सारी स्पेसिफिकेशन या फीचर्स देखने को मिलेगा अदर्स कोई स्मार्टफोन में आपको नहीं देखने को मिलेगा, जैसे वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट, उसी के साथ साथ यहाँ पर रिवर्स चार्जिंग भी रहने वाला है। और स्मार्टफोन के पीछे की तरफ जो बैक एलईडी लाइट रहता है जो अदर्स कोई स्मार्टफोन में आपको नहीं देखने को मिलेगा इस प्राइस रेंज में। ऐसे भी अगर आप Nothing Phone 1 को परचेस करने के लिए सोच रहे हो तो, तो इनबॉक्स चार्जर नहीं आता है, एक्स्ट्रा आपको चार्जर परचेस करना होगा जिसका प्राइस पड़ेगा वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज। अगर आपका बजट टाइट रहता है, आपको value for money smartphone purchase करना है तो आपके लिए iQoo Neo 6 ये जो स्मार्टफोन है सबसे अच्छा होने वाला है। ऐसे भी मेरे हिसाब से और ये दोनों स्मार्टफोन से सबसे अच्छा जो स्मार्टफोन होने वाला है वो है iQoo Neo 6। भाई मेरे लिए इंपॉर्टेंट जो है एक स्मार्टफोन का वैल्यू फॉर मनी होना, क्योंकि प्राइस के हिसाब से जो स्मार्टफोन अच्छा स्पेसिफिकेशन ऑफर कर रहा है वही स्मार्टफोन बेस्ट होता है। तो आपको क्या लग रहा है कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट हो रहा है, आप मुझे कमेंट में जरूर बता सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। उम्मीद करता हूँ मैंने आपका सारे डाउट क्लियर कर दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक करना, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑल में क्लिक करना।